Hello Dosto, POLYTECHNIC CAPSULE के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। diploma courses की सभी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है EDDE lecture number six, first और सेकंड के बारे में पढ़ाया जा रहा है। internal wiring, internal wiring के बारे में हम लोग पहला क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए थे, दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे। दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हम लोग पहुँचे थे single line diagram के पास, क्योंकि इसके पहले बहु लाइन डायग्राम और प्लान आरेख हो चुका था। तो इस वीडियो में हम लोग single line diagram और कंड्यूट की साइज और तार की माप, तार की लंबाई निकालने के लिए हम लोग आए हैं, कैसे निकाला जाता है। तो चलिए आते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ बता दें कि यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आकर के आप लोग ले सकते हैं। और इसके बाद यदि आपको कोई अच्छे से जो भी आपको ज़रूरत की वीडियो हैं यदि चाहिए तो कमेंट करके बताएं। आप वीडियो को शेयर करें अधिक से अधिक और दोस्तों को सब्सक्राइब करवाएं और लाइक करें। तो चलिए आइए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो पिछले वीडियो में हम लोग बहु लाइन डायग्राम देखे थे, तो बहु लाइन डायग्राम में बताया गया था, ये देखिए बहु लाइन डायग्राम था इसका, इसका single line diagram पढ़ाएंगे आज आप लोग को। तो single line diagram में देखिए यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि ये है बहु लाइन डायग्राम। बहु लाइन डायग्राम में ये आपको दिखाया गया था, ये देखिए डीबी, डीबी की ऊंचाई थी, तो यहाँ से लेकर, यहाँ से लेकर के यहाँ तक के जो डिस्टेंस है दो है, लेकिन इसके बीच में चालक कितने हैं, एक फेस है और एक न्यूट्रल है, दो तार है। तो यहाँ से देखिए हम यहाँ तक दो तार है और यहाँ से यहाँ तक ये देखिए ये भी यहाँ पर भी दो तार है। तो ये, यही लंबाई को हम देखिए दिखाए हैं। तो जैसे जैसे बना है देखिए कै-, कैसे कैसे बना है। यहाँ पर दे-, देखिए तो ऐसे बन, ये है, फिर यहाँ पर आया है, फिर यहाँ पर आया है, फिर यहाँ से आगे गया है, फिर यहाँ से ऐसे आया है, फिर यहाँ से देखिए यहाँ से ऐसे गया है, फिर यहाँ से थोड़ा सा ऐसे वो हो करके यहाँ से निकल करके इस प्रकार से आया है। हाँ, और यहाँ पर दे, देख पा रहे हैं तो इस प्रकार से ऐसे है, यहाँ पर ये एस बी है, यहाँ पर ये है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है। तो कुल मिला करके आप लोग दे, देख पा रहे हैं। तो ये होता है single line diagram. जैसे जैसे जिस आकृति में बना है उसी आकृति में फिर से आप बना दीजिए। तो वही चीज़ देखिए यहाँ पर बनाया गया है। हम्म, इस वीडियो में देखिए, मतलब सॉरी, इस पीडीएफ में देखिए, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डीबी, डीबी लगा था, डीबी से यहाँ तक की दूरी कितनी थी, हम्म, दो मीटर थी, ठीक नहीं थी। और यहाँ पर दो तार यहाँ पर है, तो देखिए इस पीडीएफ में देखिए यहाँ पर एक दो तार है, यहाँ भी एक दो तार है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ यहाँ पे आपको दो तार दिख रहा होगा, ये यहाँ पर दो तार है, ठीक है, यहाँ पे दो तार है। देखिए दो तार जब भी देखिए यदि कहीं भी यदि दो तार हो तो ये जो लाइन रहती है, लाइन पर एक दो तार खींच, दो लाइन खींच देते हैं तो यहाँ मतलब होता है दो तार। यदि तीन तार है तो तीन लाइन खींचेंगे तो इसका मतलब होता है तीन तार। यदि सपोज करिए कि यहाँ पर चार तार है तो एक लाइन खींच करके वहाँ पर लिख देंगे चार तार। यदि पाँच तार है तो यहाँ पर लिख देंगे पाँच तार, पाँच लिख देंगे। यदि छः तार है तो यहाँ लिख देंगे छः तार, छः लिख देंगे। यदि सात है तो लिख देंगे सात लिख देंगे। यदि आठ है तो लिख देंगे आठ लिख देंगे। बात बात समझ में आ रही पा रही है? तो इस प्रकार से देखिए, चलिए देखते हैं आगे। तो यहाँ पर, यहाँ तक तो आपको समझ आया कि यहाँ पर दो तार होगा और कैसे बना है। जैसे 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 बहुलाइन डायग्राम बना था सेम उसी प्रकार से बना है, कोई आपको इसमें आगे पीछे तो कुछ हुआ नहीं है, ठीक है ना। और फिर इसके बाद हम लोग निकले थे तो देखिए कहाँ से कहाँ तक आए थे, तो यहाँ तक आए थे। यहाँ पे एक बल्ब था, इसी बल्ब के नीचे हाँ, ये हमारा एस बी वन था, एस बी वन था। थोड़ी सी दूरी पर हमारा क्या था, हम्म, दिखाया गया था कि L two F one F one और एल एल थ्री था। यहाँ पर उसके बीच के डिस्टेंस कितना था, मतलब यहाँ देखिए एस बी वन और एस बी टू के बीच की दूरी दशमलव पाँच दिखाया गया, नहीं दिखाया गया इसमें। तो यही चीज़ देखिए यहाँ भी दिखाया गया होगा। ये देखिए एस बी वन, यहाँ पर देखिए ये S B one S B two, इसके बीच की दूरी दशमलव पाँच दिखाया गया है। और इसी एस बी वन के ऊपर ये देखिए हमारा L two sorry L one, L one यहाँ पर बल्ब भी लगाया गया है, लगाया गया नहीं, यहाँ पर ये देखिए एल वन बल्ब भी लगाया गया है, यहाँ पे एल वन बल्ब ये हो गया। और इसके बाद यह जो एस बी टू है इसके बीच के डिस्टेंस दशमलव पाँच भी दिखाया गया है, ठीक है ना। तो अब देखिए ध्यान से कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर आपको तीन तार देखिए, यहाँ पर तीन तार है, यहाँ पर चार तार है और ये यहाँ पर पाँच तार है, ठीक है ना। तो तीन, यहाँ पर तीन तार, यहाँ पर चार तार, यहाँ पाँच तार, यहाँ पर सात तार, यहाँ पर, और इसमें पाँच तार है। तो ये सब कहाँ से आया है देखिए गिनते हैं, एस बी वन में पहले पहले गिनते हैं, मतलब इसमें पहले गिनते हैं और यहाँ पर गिनते हैं, यहाँ पर गिनते हैं, याद किए याद किए रहेगा। यहाँ पर तीन है, यहाँ पर चार है, यहाँ पाँच है। तो आइए फिर ये इसमें देखते हैं बहुला डायग्राम में। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक तार ये हो गया, दो तार हो गया, तीन तार, ये तीन तार हुआ। तो यहाँ पर आप देखे होंगे तीन तार रहा होगा। यहाँ देखिए एक दो तीन चार, यहाँ पर चार तार था ना कि था ना यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर पाँच तार है कि नहीं तार? तो इस प्रकार से आप देखे होंगे यहाँ पाँच तार लिखा होगा, यहाँ पर दो, यहाँ पर कितना तीन तार, यहाँ पर चार तार, और यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच, यहाँ ये पाँच तार है।
है कि नहीं? यहाँ पर पाँच तार गिन सकते हैं आप, देख, देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, पाँच तार पूरा है नहीं यहाँ पर। तो अब इसके बाद इसमें तार कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पर देखिए सात तार है। और यहाँ पर देखिए गिन लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर छः तार है। और यहाँ पर एक दो तीन मीटर की लंबाई में दो तार है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर यदि इसमें आइए, इसमें देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पाँच तार था, यहाँ पर यहाँ पर सात तार था, यहाँ पर पाँच तार ही तो गिने थे हम। और यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर तीन मीटर की लंबाई में दो तार गिने थे, यहाँ पर, यहाँ पर दो तार है, यहाँ पर तीन मीटर की लंबाई पर दो तार था, यहाँ पर सात तार था, यहाँ पाँच तार था, यहाँ पाँच तार था, है कि नहीं। यहाँ पर छः भी गिन के अभी अभी जस्ट आए हैं। तो यानी देखिए एस बी टू और एस बी थ्री के बीच की दूरी तीन मीटर थी। हाँ, ये कैसे निकाले थे उसमें भी दिखाए थे हम पिछले video में। तो यहाँ देखिए दो तार यहाँ पर दिखाइए, यहाँ पर देखिए तीन तार है, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए चार तार है। तो यहाँ पर देखिए देख लेते हैं इसके इसके बहुलन डायग्राम में पता चल जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ देखिए दो तार है, यहाँ पर देखिए तीन तार है ना, एक दो तीन, तीन तार है कि नहीं यहाँ पर। यहाँ देखिए एक दो तीन चार, यहाँ पर चार तार है कि नहीं है। तो ये बात तो क्लियर हो गई हो एकदम सेम टू सेम, एकदम जो भी बहुलाइन डायग्राम है वही single line diagram है, ठीक ना। अब देखिए यहाँ पर आपको बताया गया होगा कि ये दो दशमलव पाँच था, ये ये भी दो दशमलव पाँच था, कैसे था वो भी कि आपको क्लियर की पिछले video में क्लियर किया गया था। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, तो इस इसके डिस्टेंस के बारे में ये दो दशमलव पाँच हो गया, ये भी दो दशमलव पाँच हो गया, तो सेम टू सेम यहाँ भी ये भी था, ये भी था हमारा, ठीक ना। और इसके बाद तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग को डिस्टेंस निकालने आ, आ गया था, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कहाँ से आया है। और देखिए ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम है, और ये डिस्टेंस क्या है, कम है। तो ये सब बातें बत, कैसे बताई गई हैं, सब सब बातें आपको क्लियर किया गया है पिछले video में, आप देख सकते हैं। नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट कर बताइएगा, फिर से मैं, मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो चलिए अब देखिए ये तो single line diagram समझ में आया। जैसे बहु लाइन डायग्राम बनाए हैं सेम टू सेम उसी तरह फिगर बनाइए, बस single line diagram से, मतलब खुद समझ, ये बात आप समझ के बनाइएगा बस कि वो जिसमें बहु लाइन डायग्राम में तारों की संख्या दिखाई गई थी, आप समझिए कि वह आप उस उन तारों को एक कंड्यूट में पैक कर दिए हैं, यानी कंड्यूट के अंदर डाल दिए हैं। तो बाहर से आपको क्या दिख दिखेगा, आपको बाहर से यही दिखेगा कि केवल जो बाहर से जो होगा दिखेगा कि एक पाइप दिखेगी, मतलब सिंगल सिंगल पाइप दिखेगी। सिंगल सिंगल जो पाइप दिख रही है उसी को आप समझिए single line diagram है, मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? तो यहाँ से आपको क्लियर हुआ होगा तो single line diagram में देखिए उसी प्रकार दिखाया गया। देखिए ये दोनों जो तारे हैं एक पाइप में डाल दी गई है, तो यहाँ से यहाँ तक पाइप तो गई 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 थी कंड्यूट हमारी, और यहाँ से यहाँ तक भी, फिर इसके बाद यहाँ भी वही काम यहाँ भी गई होगी और यहाँ भी गई होगी आगे आगे भी प्रोसेस। देखिए इसी पाइप की वजह से तो अंद-, अंदर से ही तो गया होगा, यानी अंदर तो तार दिख नहीं रही है, तो उस पर हम चिन्ह, चिन्ह मार दिए कि इसके अंदर इतना तार है, इसके अंदर इतना तार है। इसी को कहते हैं single line diagram. क्लियर बात समझ, समझ पा रहे हैं आप लोग? तो चलिए आगे हम लोग शुरू करते हैं, वीडियो का, वीडियो का बढ़ाते हैं आगे। तो अब देखिए अब यहाँ पर मतलब single line diagram तो आपको सम-, सम-, समझ पा रहे होंगे। अब हम शुरू करते हैं तार की लंबाई और कंड्यूट की लंबाई को निकालना और तार की कंड्यूट की साइज़ क्या होती है इसके बारे में बताना। देखिए तार की जो साइज़ है पहले बता दी गई है कि डेढ़, डेढ़ एम एम का हम लोग तार यूज करेंगे। कंड्यूट की साइज़ कितनी होगी ये अभी हम लोग अभी इसमें निकालेंगे। तो चलिए देखिए यहाँ पर यदि दो, देखिए यहाँ पर इस प्रकार से बनाया गया है, ये सीरियल नंबर है, ये, ये हमारा सीरियल नंबर है, ये, ये तारों की संख्या है, ये, ये पाइप जो पाइप की लंबाई है यहाँ पर, या यहाँ पर पाइप की साइज है, ठीक है। और यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा कि तार की लंबाई यहाँ पर है, ठीक है ना। तो तार की लंबाई तो आपको क्लियर हो गया। तो लेकिन देखिए यहाँ पर लिखा है तारों की संख्या, यानी यहाँ पर देखेंगे दो, तारों की संख्या दो है, तो तारों की संख्या कहाँ मतलब कि, कि, कितना दूरी तक दो है। यहाँ देखिए एक दो का है, एक डेढ़ का है, एक तीन का है, एक दो दशमलव पाँच का है। तो हम लोग शुरू करते हैं, देखते हैं कहाँ से ये सब निकाला गया है। तो देखिए यहाँ पर दो तार है, यहाँ पर दो तार, डी भी शुरू करते हैं तो यहाँ पर दो तार है और यहाँ पे दो तार है, ठीक है, यहाँ पर दो तार है, यहाँ पर दो तार है, और कहीं दो तार है, यहाँ पर दो तार है, यहाँ पर दो तार है। तो आप देखे होंगे पहले दो मीटर रहा होगा, फिर डेढ़ मीटर रहा होगा, और फिर उसके बाद तीन मीटर रहा होगा, दो दशमलव पाँच मीटर रहा होगा। याद कर लीजिए दो, डेढ़, तीन, दो दशमलव पाँच, ये देख लीजिए दो हो गया, यहाँ पर देखिए दो हो गया, डेढ़ हो गया, तीन हो गया, दो दशमलव पाँच हो गया। तो ये कहाँ से आ रहा बात समझ, समझ पा रहे हैं? देखिए जहाँ जहाँ दो तारे हैं, जहाँ जहाँ दो तार है उसी, उसी तार की लंबाई को लिखना है। यहाँ पर दो तार है, इसकी लंबाई को लिखिए। भाई देखिए यहाँ से जो, यहाँ से मतलब दो तार वाला है तो यहाँ से देखिए मतलब यहाँ से देखे, देखा, देखा जाए तो ये जो पाइप की लंबाई होगी तो ये दो तार के लिए पाइप की लंबाई होगी, और ये यहाँ भी दो तार के लिए, यहाँ भी दो तार के लिए, यहाँ भी दो तार के लिए, तीन तार के लिए, तो यहाँ पर तीन तार हो गया और तीन तार यहाँ पर हो जाएगा। तो इसी सबको हमको गिन गिन के लिखना है बस। अब आगे भी समझा देते हैं आपको पूरी बातें, पहले आप लिखना सीख सीख लीजिए, लिखने आ, आ गया होगा उम्मीद करते हैं आप लोग को कि देखिए मतलब दो तार वाले को हम गिन कर लिख लिए दो, डेढ़, तीन, दो दशमलव पाँच, इसको जोड़ दिए तो कितना आया, दस। तो यानी आप बात को समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पर दो तार मतलब जहाँ जहाँ दो तार जाएगा उसकी लंबाई कितनी हुई, पाइप की लंबाई दो, मतलब कितना, दस आ गया। जहाँ जहाँ दो तार जाएंगी वहाँ वहाँ पर दो कि, कि, कितना मीटर लंबा लगेगा, दस मीटर लंबा लगेगा। और देखिए यहाँ पर जहाँ जहाँ तीन तार है, तीन तार जा रहा है वहाँ पर पाँच मीटर, कितना, पाँच मीटर, मतलब दो तार और तीन तार जो है हमारा जहाँ जहाँ जाएगा कुल मिलाकर के दो, दो और तीन के लिए पाँच, दस, पाँच, पंद्रह, पंद्रह मीटर लंबा हमारा लगेगा। तो लेकिन देखिए हम ये इसलिए बता रहे हैं कि देखिए जो जहाँ पर ये देखिए मतलब ये आपका इतना मोटा एक पाइप है और एक इतना मोटा पाइप है, ठीक है, कंड्यूट है, तो इसमें से कितना तार जाएगा, इसमें से मैक्सिमम तीन तार जा सकता है। और इसमें से हम मान लेते हैं तो इसमें से आप देखिए चार पाँच तार भी, चार या पाँच तार जा सकता है। तो ये यदि जिस, जिस पाइप में केवल हम दो से तीन, दो से तीन तार डालते हैं उसकी जो साइज होती है सोलह एम एम की होती है। कितनी की होती है, सोलह एम एम की होती है। और यदि जहाँ पर चार से पाँच तार जाता है वहाँ पर उन्नीस एम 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 आपकी होती है, ठीक ना। इसलिए ये, ये नहीं कि हम केवल दो तार डालना है तो हम क्या कर दें, यदि, यदि हमको दो तार भी डालना है तो हम क्या करेंगे कि, कि पाँच, ये बात समझिएगा, ये दो तार है और दो तार ही डालना है, केवल कहीं भी कहीं हम दो तार ही डालना है तो क्या हम इतना मोटा पाइप कंड्यूट यूज, यूज करेंगे? तो इतना मोटा कंड्यूट मतलब ये महंगा मिलेगा ना, तो दो ही तार डालना है तो हम दो तार के स्टैंडर्ड के हिसाब से पाइप डालेंगे ना। कि बताइए, आप समझिएगा, थोड़ा सा अपने समझने की कोशिश करिए कि इतना मोटा पाइप है तो इसमें केवल दो तार डालना है तो ये महंगा पड़ जाएगा ना। तो ये जब महंगा पड़ेगा तो हमको इसको यूज करना थोड़ा अच्छा पड़ेगा। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो जब इतना मोटा पाइप है तो इसमें तारों की संख्या को बढ़ाएंगे तब ये सस्ता पड़ेगा। तो सस्ता बनाने के लिए, क्योंकि हम लोग एस्टीमेटिंग कास्टिंग कर जो कर रहे हैं तो एस्टीमेटिंग कास्टिंग में हम लोग जितना कोशिश कर सके वो सस्ता हो। तो सस्ता करने के लिए ऐसा हम लोग काम करते हैं, जहाँ पतला यूज होना कंड्यूट यूज चाहिए वहाँ पर पतला कंड्यूट यूज करेंगे, जहाँ पर मोटा कंड्यूट यूज होना चाहिए वहाँ पर मोटा कंड्यूट यूज करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग इस बातों को देखिए, यानी दो तार और तीन तार के लिए कितना एम एम साइज का लगता है, सोलह एम एम और सोलह एम एम। और ये चार और पाँच यदि ये तार है वहाँ पर तो उन्नीस एम एम साइज का लगेगा। यदि छः और सात या और आठ है, छः से आठ मतलब छः से आठ आपका आ रहा है तो आपका पच्चीस एम एम का लगेगा, ये दिखाया गया है। छः से आठ, न तो छः भी, सात भी, आठ भी, यानी छः से आठ तार रहेंगे तो पच्चीस एम एम साइज के लगेंगे। यदि नौ से, यदि नौ से बारह तार हैं तो आपको बत्तीस एम एम, बत्तीस एम एम कितना, यदि आपके पास नौ से बारह तार हैं तो आपको बत्तीस एम एम, सॉरी बत्तीस एम एम, कितना एम एम, बत्तीस एम एम आपके कंड्यूट यूज, यूज करने पड़ेंगे। यदि आपके पास तेरह से पंद्रह तार है तो आपको अड़तीस एम एम आपका तार यूज, कंड्यूट यूज करना पड़ेगा। ये आप लिख लीजिएगा, मतलब देखिए नौ तार बारह तार नहीं आया था इसलिए इसमें हम नहीं लिखे थे, हाँ, नहीं तो फिर हम आगे लिखते हैं। लेकिन इस इस video में मैं आपको बताया था कि मैं पूरी चीज़ दूंगा, तो पूरी चीज़ का मतलब यही हुआ कि आप देखिए यदि नौ से बारह तार आ गए तो उस कंडीशन में बत्तीस एम एम साइज का यूज करेंगे, यदि तेरह से पंद्रह हो गए तो अड़तीस एम एम साइज का हम कंड्यूट यूज करेंगे। क्लियर बात भाई? तो ये इस प्रकार से आप लोग ऊपर से देख करके तीन तार वाला है कि, कितने हैं, दो दशमलव पाँच है और दो दशमलव पाँच है, तो वही देखिए यहाँ लिखा गया दो दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच। चार तार वाले देखेंगे तो चार तार वालों की संख्या का हम, हम यहाँ देखेंगे तो कहाँ पर चार तार है, यहाँ पर चार तार है और चार तार यहाँ पर है, तो ढाई, ढाई एम एम, ढाई मीटर यहाँ पर, दशमलव पाँच मीटर यहाँ पर है। तो देख लीजिए चार तार ढाई मीटर और दशमलव पाँच पाँच, दशमलव पाँच हो गया। तो इसी, इसी प्रकार से आप पाँच तार का भी निकालेंगे, इसी प्रकार से आप पाँच तार इसका निकालेंगे, सात तार का निकालेंगे। क्लियर बात है? उ-, उ-, उम्मीद करते हैं कि आप देख करके उस पर से लिख सक-, लिख सकते हैं। तो चलिए, मतलब ये मतलब साइज भी आपको क्लियर हो चुका होगा कि कहाँ कहाँ किस साइज का कंड्यूट यूज करेंगे। और, और यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर देखिए जो पाँच, यहाँ पर दस हो गया और ये पाँच हो गया और तीन हो गया, और इस मतलब इस सारी चीज़ों को हम जोड़ देंगे। ज-, जब सारी चीज़ों को जोड़ेंगे तो आपका जो टोटल आएगा छब्बीस दशमलव सात पाँच आएगा। कितना आएगा? छब्बीस दशमलव सात पाँच मीटर। ये पाइप की लंबाई हो गई, ठीक ना। पाइप की लंबाई कितनी हो गई? छब्बीस दशमलव सात पाँच मीटर पाइप की लंबाई हो गई। और यहाँ पर चालकों की संख्या निकाल, चालकों की जो लंबाई निकालना होगा तो देखिए ध्यान से इसको कैसे निकालेंगे हम लोग। यहाँ देखिए दो तार यहाँ पर है और इसकी टोटल लंबाई दस आ रही है। तो दो, दो तार यहाँ पर टोटल लंबाई दस है, तो एक पाइप में आप एक पाइप में दो, मतलब इसकी लंबाई यहाँ से यहाँ तक दस है, इसमें दो तार जा रहे हैं तो कितना मीटर तार लगेगा इसमें? <clears throat> दस मीटर का एक, दस मीटर का एक, तो दस दूना के बीस मीटर तार लगेगा ना। तो इसी प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये दो और ये दस का गुणा करेंगे तो बीस आ जाएगा। इसी प्रकार से ये तीन और पाँच का गुणा करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा। चार और तीन का गुणा करेंगे तो बीस, अ, बारह आ जाएगा। और पाँच और तीन दशमलव दो पाँच का गुणा करेंगे तो सोलह दशमलव दो पाँच आ जाएगा। और छः, छः का और दो दशमलव सात पाँच में गुणा करेंगे तो सोलह दशमलव पाँच जीरो आ जाएगा। सात का गुणा करेंगे दो दशमलव सात पाँच में तो उन्नीस दशमलव दो पाँच आएगा। तो टोटल को हम जब जोड़ देंगे तो निन्यानवे आ रहा है, निन्यानवे मीटर। तार की लंबाई कितनी आ गई? निन्यानवे मीटर। कंड्यूट की लंबाई कितनी आ गई? छब्बीस मीटर, छब्बीस दशमलव सात पाँच मीटर। तो यहाँ से आप लोग देखें आगे कि भाई इसमें देखिए जो पाइप होता है उसको भी काटा जाता है, तार जो होता है उसको भी काटा जाता है। तो वो काटने के बाद वो छो वो तो छोटा हो जाएगा। ये तो एक्चुअल लेंथ पता चल गई ना, ये तो हमको एक्चुअल लेंथ पता पता चल, निन्यानवे मीटर जो आ रहा है ये एक्चुअल लेंथ है कि इतना ही मीटर पूरी रन है हमारी, ठीक ना। जो वायरिंग रन है निन्या कितना है, इसमें निन्यानवे मीटर तार लगेगा वायरिंग रन में, और वायरिंग रन कितना है छब्बीस दशमलव सात पाँच है, ठीक ना। तो ये एक्चुअल में है, लेकिन का जो मोड़ होता है या झोल होता है जो भी नि, निकालना पड़े उसमें से, तो उसको ले करके दस परसेंट एक्स्ट्रा लेते हैं। तो कंड्यूट टोटल कंड्यूट निकालेंगे तो कितना आएगा, देखिए छब्बीस दशमलव सात पाँच और दस परसेंट एक्स्ट्रा, तो छब्बीस, तो इसका दस परसेंट एक्स्ट्रा निकालेंगे तो दो दो दशमलव छः सात जो मीटर आएगा एक्स्ट्रा लगेगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे तो उनतीस दशमलव चार, उनतीस दशमलव चार दो मीटर, तो इसको मिलाकर तीस मीटर हम लोग कंड्यूट लेंगे। और लेकिन यहाँ पर देखिएगा कितना लेंगे, निन्यानवे है, इसका दस परसेंट निकालेंगे तो हमारा एक, एक सौ आठ दशमलव नौ मीटर यानी एक सौ नौ मीटर पूरा हम ले लेंगे, ठीक ना। तो तार की लंबाई तो निकालने आ गया कि हमारा तार की लंबाई इतनी आ गई और हमारा यहाँ पर टोटल कंड्यूट की लंबाई हमारा इतना आ गया, ठीक है, क्लियर बात समझ। लेकिन देखिए ध्यान से, टोटल हम कंड्यूट लेंगे तो इतना लंबाई का हम एक ही साइज का नहीं लेंगे, एक ही साइज का हम यहाँ पर नहीं लेंगे। यहाँ पर तब किसके लिए लेंगे, देखिए यहाँ से, यहाँ से देखिए यहाँ पर, हाँ, मतलब सोलह, सोलह और सोलह, मतलब देखिए यहाँ पर दस और छः, मतलब दस पाँच पंद्रह, यानी पंद्रह मीटर, पंद्रह मीटर हम सोलह एम एम का लेंगे। और यहाँ पर तीन तीन छः, छः दशमलव दो पाँच मीटर हम कि, कि, किसका लेंगे, उन्नीस एम एम आपका लेंगे। और दो दशमलव सात पाँच हम और दो दशमलव इतना दोनों लेकर के हम देखेंगे तो हम पच्चीस एम एम आपका लेंगे, ठीक है। हम अलग अलग माप का इतना धन लेंगे और सबका दस परसेंट एक्स्ट्रा निकाल करके हम लेंगे, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर सवाल में हल करना होता है तो देखिए ये तो मैं एक्चुअल में यदि आप वायरिंग करने जा रहे हैं तो उस कंडीशन के बारे में बता रहा हूँ मैं आपको बात, लेकिन सवाल में हल करना है तो टोटल निकाल के देते हैं। जैसे हमारे यहाँ पर उनतीस दशमलव चार दो आ गया, बस ऐसे कि मैं इत-, इतना लंबा कंड्यूट लगेगा, बस बात समझ पा रहे मेरी बातें हैं।
तो, तो आपको सारी बातें मैं इस video में दे दिया, जैसा भी आपको लगेगा बताइएगा। और प्लस दो अधिक से अधिक video को आप लोग शेयर कर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए यदि अगला video और किसी चीज़ की चाहिए तो उसको भी प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो धन्यवाद। यदि आपको सॉरी यदि आपको चाहिए पीडीएफ तो आप टेलीग्राम चैनल पर ला करके ले लीजिएगा, ठीक है। ओके, धन्यवाद, thank.